चलिए यहाँ पर बात करेंगे Zimbabwe women versus UAE women's के बीच जो ट्राई सीरीज का मुकाबला खेला जाएगा, शाम के टाइम साढ़े पाँच बजे खेला जाएगा। देखो ऐसे मुकाबले में क्या होता है, नौ दस प्लेयर सेम होने वाला है, कैप्टन भी लगभग सेम होने वाला है, बस वीसीआर लास्ट प्लेयर ही आपको डिसाइड करेगा आप विन करने वाले हो या फिर लॉस करने वाले हो। अभी के टाइम में डोमेस्टिक मैच कुछ खास अभी ड्रीम इलेवन पे है ही नहीं। न्यू मैच आता है तो हम लोग बहुत बढ़िया खासा विनिंग करते हैं, अभी न्यू मैच भी नहीं है और कोई खास सीरीज भी नहीं है, तो उनका वेट करेंगे। पाकिस्तान ओडीआई या टी ट्वेंटी जो भी लीग है वो आने वाला है, जो कि जहाँ पर लाइनअप नहीं होता और वहाँ कहीं ना कहीं से लाइनअप मैं दे देता हूँ। तो इनका फ़ायदा हर सीजन हर साल हम लोगों ने उठाया है, इस बार भी उठाने का प्रयास रहेगा, बशर्ते लाइनअप आउट ड्रीम इलेवन ना करे, फिर हम लोग तगड़ा प्रॉफिट कर लेंगे। तो बहुत सारे सीरीज आ रहे हैं, उनके लिए वेट करना है। T twenty world cup women का आ रहा है, फिलहाल अभी जो बेहतर मुझे लगा थोड़ा बहुत वो है जिम्बाब्वे वोमेन यूएई वोमेन। देखो ऐसे मैच में क्या होता है कि जीएल का रैंक बहुत ज़बरदस्त लाल होगी। हालांकि कल ही देखो मैंने ट्राई किया था भाई, अमाउंट कुछ खास नहीं दिया, तैंतीस में चालीस दिया, जीएल ये खराब जीएल था, लेकिन अब मेरा रैंक देखो एक सौ बाईस, एक सौ बाईस, एक सौ इकतीस। जब जब मैं ट्राई करता हूँ ना मेरे भाई बहुत सुपर चला जाता है। तो जो चीज़ मैं बताऊँगा वो आप भी कर सकते हो। देखो इस टीम पे एक सिर्फ ड्रीम का हिस्सा नहीं हुआ ये, बाकी सारे के सारे प्लेयर ड्रीम टीम का हिस्सा, कैप्टन भी ऑलमोस्ट निकल गया, बस वीसी के लिए थोड़ा सा सोचना था, वैसे वीसी भी बुरा नहीं है। तो कुल मिलाकर जो जीएल टीम मैं क्रिएट करता हूँ काफ़ी सही सटीक जाता है, जो मैं बताता हूँ वही मैं भी करता हूँ। तो चलिए उम्मीद करेंगे इस मुकाबले पे हम लोग कुछ बढ़िया करें। जिम्बाब्वे वोमेन यूएई वोमेन्स का मुकाबला हमारे साथ आप खेलना चाह रहे हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पर मिलेगा आपको फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल का team, pitch report, playing eleven, यानी एक शानदार टीम बनाने में जितने चीज़ों की आवश्यकता होती है मेरे भाई सारा कुछ टेलीग्राम चैनल पे ही प्रोवाइड करता हूँ। तो आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, जी हाँ मेरे भाई, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा या फिर वीडियो के फर्स्ट कमेंट जो होता है वहाँ पर लिंक होगा, ब्लू कलर में सौरभ सामाजिक चौरासी, उसी पे क्लिक यानी टच करोगे सीधे हमारे टेलीग्राम चैनल पचपन के सब्सक्राइबर के आसपास दिखेगा। ये हमारा ओरिजिनल चैनल है, बिल्कुल फ्री में टीम वगैरह हर अपडेट आपको उपलब्ध मिलेगा। तो मेरे भाई सबसे पहले हम लोग देखेंगे हेड टू हेड रिकॉर्ड। 2024 में दो मुकाबला खेला गया, दोनों को दोनों जिम्बाब्वे वोमेन्स ने विन किया था। और 2022 में दो मुकाबला खेला गया जहां पर एक जिम्बाब्वे एक यूएई वोमेन्स ने विन किया। लेकिन ये रिकॉर्ड अपने दम पे उतना हावी नहीं हो पाता, खासकर वोमेन मैच में कब किन को पलटवार कर दे। जब जिम्बाब्वे और नमीबिया के बीच हुआ था तो सेम ऐसा ही रिकॉर्ड था, जिम्बाब्वे का विनिंग का रिकॉर्ड बहुत ज़्यादा था, लेकिन हुआ क्या, जिम्बाब्वे वोमेन्स ही हार गई। तो वोमेन मैच में ना कुछ भी संभव है।
आपको पता है लड़कियां लोग होती है और दिमाग इन लोग के पास कितना होता है तो आपको पता है। ईसा ओझा यहाँ पर चौंतीस करते हैं, टी सतीश तीस करते हैं। शुरुआत काफ़ी बढ़िया मिलता है, बाकी देखो कोई दोहरे अंक पे ही नहीं जा पाता है। इसे कहते हैं वोमेन मैच भैया। जे नकोमो यहाँ से एक विकेट जरूर ले जाती है, के चिगोरा पाँच विकेट ले जाती है मेडन के साथ। बी बीजा की बात की ये तीन विकेट ले जाता है। सेम मुकाबला इसी सीरीज का जो अभी खेला गया था, काफ़ी रोमांचक मुकाबला होता है। जिम्बाब्वे की तरफ से भी कोई खास नहीं, जे नकोमो यहाँ से तीस जरूर करता है, एल फ्री यहाँ से ग्यारह करती है, ऐसा इनका चलता है। बाकी यहाँ से देखोगे गेंदबाजी में केबिसा एक विकेट ले जाता है, हिना होट चांदनी दो विकेट ले जाती है मेडन के साथ। ईसा ओझा को भी एक सफलता मिलता है। आई नंद कुमार चार ओवर कंप्लीट एक विकेट, भी महेश दो विकेटें ले जाता है। सुपेरिया यहाँ से एक ओवर में नौ रन देता है, यही थोड़ा महंगा साबित हो जाता है, वरना इसकी टीम विन भी कर सकती थी। वहीं दूसरा मुकाबला 2024 में कुछ टाइम पहले खेला गया था, उस पर हम लोग थोड़ा सा नज़र डालते हैं। तो इसमें ऐसा कुछ होता है, यूएई वोमेन्स यहाँ पर बल्लेबाजी करने आती है, कबीसा तेईस और होट चांदनी यहाँ से बत्तीस करके जाती है। गेंदबाजी में जे नकोमो चार सफलता ले जाता है, उड्रिये की बात की जाइए दो सफलता ले जाता है, एफ चिपारे की बात के एक सफलता। जिम्बाब्वे वोमेन्स की तरफ से देखोगे तो टॉप चार यहाँ पर बहुत बढ़िया करता, सामने की टीम कहीं इर्द गिर्द भी नहीं रहती, हार जाती है। वहीं बात करेंगे मेरे भाई यूएई वोमेन अपना लास्ट मुकाबला कल खेल के आ रहे, ईसा ओझा टी सतीश फिर से शुरुआत देती है, बाकी पूरी टीम ढा जाती है। सेम ईसा ही यूएई का चल रहा है। बाकी गेंदबाजी क्या रहती है, गेंदबाजी ईसा ओझा तीन सफलता ले जाती है, हालांकि थोड़ा महंगा साबित होती है वोमेन के लिहाजे से देखा जाए तो। भी महेश यहाँ से दो ही ओवर करते लेकिन दो विकेटें ले जाती है, थोड़ा ये भी महंगा साबित। कबीसा की बात के एक सफलता यहाँ से, आई नंद कुमार चार ओवर इक्कीस रन, हिना होट चांदनी चार ओवर मात्र ग्यारह रन एक विकेट ले गए। और समीरा धरिन धरका की बात किया दो ओवर इनको भी पिटाई पड़ा, तो थोड़ा सा यहाँ पर ऊंच नीच का असर यहाँ पर देखने को मिला था। वहीं बात करें मेरे भाई जिम्बाब्वे वोमेन्स का, तो यहाँ से नमीबिया वोमेन्स तीन विकेट से इनको हरा देती है। इनका भी शुरुआत देखोगे एम उपासिकवा विकेट कीपर उनचालीस का योगदान देता है। के नडलोवू की बात किया जो हम लोग का कैप्टन था सोलह का योगदान दिया था। सीमिंगोर ट्रिपानो इन्होंने भी सोलह का योगदान दिया। बाकी इनकी गेंदबाजी क्या रही, गेंदबाजी यहाँ से बी बीजा हम लोग का बीसी दो सफलता के, नडलोव कैप्टन एक सफलता, बाकी सबको एक एक सफलता मिलता है। टीम ठीक ठाक ही था, लास्ट प्लेयर पर निर्भर था, जिसने अदर पिक किया वो मिनी जीएल भी ले गया, किन्हीं का क्लीन स्वीप हुआ होगा, किन्हीं का अल्ट्रा क्लीन स्वीप, किन्हीं का एवरेज भी हुआ, तो लास्ट प्लेयर पर यह मैच निर्भर था।
जी हाँ मेरे भाई, ज़्यादा कुछ नहीं देखेंगे, अब सीधा कॉम्बिनेशन के ऊपर बात करेंगे जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन इससे पहले यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया मेरे भाई तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ड्रीम इलेवन से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूँ। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना हो इंस्टा पे भी मैसेज कर सकते हो। यहाँ से फिलहाल मैं बेस्ट विकेट कीपर टी सत्तीस है, दो विकेट कीपर के साथ जाना चाहो तो यहाँ से जा सकते हैं। बाकी बल्लेबाजी सेक्शन में भी बीजा के साथ इसलिए जाएंगे क्योंकि ये गेंदबाजी करती है, तो एक ऑलराउंडर के तौर पे, बाकी किन्हीं के ऊपर नहीं जाएंगे। जे नकोमो, केबिसा, ईसा ओजा, होट चांदनी, के नडलोबू, इनके अलावा सी मुतासा के साथ जाना चाहो जा सकते हो। ठीक ठाक गेंदबाज है, लेकिन हर मैच में दो ओवर डाल रही है, ये थोड़ा सा देखना होगा। भी महेश भी लास्ट मैच में दो ही ओवर डाला, तो यहाँ से हम लोग एल मफेरा को यहाँ से पिक करेंगे, चार ओवर करना चाहिए। आनंद कुमार चार ओवर कर रही है, हालांकि लास्ट में विकेट लेस गया। के चिगोरा यहाँ से कंप्लीट ओवर करना चाहिए, तो मैंने यहाँ से ये पिक कर लिया। अब इसमें क्या कर सकते हो, जिनको लगता है कि भी महेश बढ़िया कर रही है और करते रहेगी, तो भैया यहाँ से एम उपा सिकवा के जगह यहाँ से आप भी महेश को ले सकते हो, या फिर धरिनी धरका लग रहा है कि ये अच्छा करेगी पहले गेंदबाजी में, तो इनको पिक कर सकते हो, ये आपके ऊपर है। सी मुतासा एक ही दो ही ओवर डाल रही है, लेकिन अच्छा लग रहा है कि दो ही ओवर में ये सफलता ले लेगी, या फिर इस मैच में चार ओवर तीन के साथ भी जा सकते हो। तो ये लास्ट प्लेयर जो है ना आपको डिसाइड करेगा आप विन करने वाले हो या फिर लॉस करने वाले हो। जैसे मैं अभी यहाँ से इसको देता हूँ, कैप्टन बीसी का चार ऑप्शन आपको नज़र आएगा। पहला ऑप्शन नज़र आएगा मेरे भाई यहाँ से के नडलोब, ये फर्स्ट हमारा होने वाला है, सेकेंड हमारा ये होने वाला है, थर्ड हमारा ये होने वाला है, फोर्थ हमारा ये, फिफ्थ हमारा ये, और यहाँ से सिक्स, यानी छः कैप्टन बीसी का ऑप्शन है भाई, मैंने चार बोला, सोच सकते हो। अब यहाँ पर मैं थोड़ा देख रहा हूँ, मैं फ़िलहाल के लिए इनको मैं कैप्टनसी दे रहा हूँ, और वीसी के लिए मैं सोच रहा हूँ कि वीसा के ऊपर जाऊँ, जे नकोमो और चांदनी ईसा ओझा के ऊपर, या फिर कैप्टन वीसी रिवर्स भी कर सकते हो। बाकी ये कैप्टन वीसी वाला मैच है भैया, लास्ट में लास्ट प्लेयर जिनका बढ़िया और कैप्टन वीसी वही जीतेगा, बाकी सब हारेगा। कंपटीशन हार्ड है, हमें लगता है जीएल ट्राई करना चाहिए। वैसे लाइनअप के बाद अगर यदि कुछ बड़े बड़े प्लेयर ना खेले या फिर कुछ बदलाव रहे तो मैच सटीक हो सकता है। तो इन्वेस्ट के लिए मेरे भाई लाइनअप का वेट करना, मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट करूंगा, वहां पर जुड़े रहना है। वीडियो का डिस्क्रिप्शन या फिर वीडियो का फर्स्ट कमेंट पे तो टेलीग्राम चैनल का लिंक है ही। तो फिलहाल के लिए वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं। आशा करता हूं भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट अच्छा जाए। आप लोग भी भगवान से यही दुआ करो।